आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज अमेरिकन इंसुलिन प्लांट की बात करेंगे, Costus_igneus या costus_pictus। Costaceae का ये मेंबर है और राइजोम के माध्यम से इसका propagation किया जाता है। इसके जो सुंदर leaves आप देख रहे हैं, ये खट्टे होते हैं और बड़े टेस्टी लगते हैं। नेचुरल तरीके से body में इंसुलिन के सिंथेसिस को प्रमोट करते हैं और इसके leaves बहुत ही टेस्टी और खट्टे हैं। मित्रों, ये हमारी पेनक्रियाज की बीटा सेल्स को इंसुलिन के बायोसिंथेसिस के लिए प्रमोट करते हैं और साथ ही साथ body में बनने वाली इंसुलिन की सेंसिटिविटी को भी बढ़ाते हैं। इस प्रकार से इसका उपयोग हम डायबिटीज़ के कंट्रोल करने के लिए कर सकते हैं। साथ ही इसके पत्र का उपयोग आप ब्लड में कोलेस्ट्रॉल लेवल को डाउन करने के लिए भी कर सकते हैं। हाइपोलिपिडेमिक एक्टिविटीज़ इसकी होती हैं। साथियों, क्योंकि ये खाने में बड़ा टेस्टी लगता है तो एक या दो पत्र से ज़्यादा दिन में सेवन नहीं करना चाहिए और ध्यान भी ये भी रखना चाहिए कि अगर आप मॉडर्न मेडिसिन ले रहे हैं तो कहीं ब्लड शुगर लेवल ज़्यादा डाउन ना हो जाए, इस बात का विशेष ध्यान रखिए, क्योंकि यह टेस्टी होने के कारण हम एक्सेस मात्रा में जनरली ले ही लेते हैं, जो कि हानिकारक हो सकता है। हाइपोग्लाइसेमिक कंडीशन हो सकती है और आप फेंट भी हो सकते हैं, इस बात का ध्यान रखिए। इसके अलावा आप इसको ब्लड के कोलेस्ट्रॉल लेवल को डाउन करने के लिए भी उपयोग कर सकते हैं। यूरोलिथियासिस की समस्या होती है तो ऐसे रोगों के निराकरण के लिए भी इसी प्रकार से एक या दो पत्र का पीस कर कल्क बनाकर या पेस्ट बनाकर चटनी बनाकर आप सेवन कीजिए। स्टोन की समस्या पूरी तरह से ठीक कर देता है। साथियों, फ्री रेडिकल स्केवेंजिंग एक्टिविटीज़ की होती है, उसको भी यह रिमूव करके, टॉक्सिन्स को रिमूव करके लीवर और पेनक्रियास को स्ट्रेंथन करने का कार्य करता है, किडनी remediation का कार्य करता है, नेचुरल डायूरेटिक का ये कार्य करता है। इसके अंदर जो नीचे राइजोम पाया जाता है उसके माध्यम से इसका propagation तो हम कर ही लेते हैं, लेकिन उस राइजोम का इस्तेमाल आप anthelmintic एक्टिविटी के लिए, पेट में जो वर्म्स होते हैं उनको दूर करने के लिए, कार्डियो प्रोटेक्टिव एक्टिविटी के लिए, हार्ट को बल देने के लिए और न्यूरो प्रोटेक्टिव एक्टिविटी इसकी होती है। न्यूरो डिजेनरेटिव डिसीज़ को हील करने के लिए, उनको निवारण करने के लिए आप इसके राइजोम, पाँच ग्राम राइजोम लेकर उसका क्वाथ बनाकर और उसमें शहद मिलाकर सेवन कीजिए। न्यूरो डिजेनरेटिव डिसीज़ में चमत्कारी लाभ करता है। इस प्रकार से वाइड थेरापेटिक एप्लीकेशन इस, इस प्लांट के हैं। नर्वस सिस्टम पे काम करता है, डाइजेस्टिव सिस्टम पे काम करता है, सर्कुलेटरी सिस्टम पे काम करता है और हमारे हॉर्मोन्स को रेगुलेट करने का ये कार्य करता है। एंडोक्राइन सिस्टम पे भी अपना कार्य करता है। इसको आप कटिंग के माध्यम से या राइजोम के माध्यम से आसानी से लगा सकते हैं। साथियों, घाव को भरने के लिए भी, वुंड healing के लिए इसके पत्र का पेस्ट बनाकर आप घाव को भर सकते हैं।
और घावों में अगर पस पड़ गया हो उसके निराकरण के लिए भी इसके पत्र का पेस्ट बनाकर आप घावों में भर सकते हैं। फंगल एक्टिविटी कहीं है तो उसको भी ये स्टॉप करता है। एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी इसके पत्र की भी होती है और इसके राइजोम की भी होती है। body के टॉक्सिन्स को रिमूव करने का कार्य करता है। नेचुरल विटामिन सी भी इसके अंदर पाया जाता है। इसके अलावा कई पॉलीफेनोलिक कंपाउंड और फ्लेवोनाइड भी इसके अंदर पाए जाते हैं। वंडरफुल इम्यूनिटी प्रमोटर का भी ये कार्य करता है। खाने में टेस्टी है, इसलिए ज़्यादा मात्रा में सेवन ना करें, इस बात का विशेष ध्यान रखिए। इसका उपयोग आप ओबिसिटी में भी कर सकते हैं, मोटापे को कम करने के लिए, वेट लूज़ कराने के लिए भी कर सकते हैं। बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। इसके जो पत्र होते हैं वो टेस्टी होते हैं, तो ये डायबिटीज़ के साथ साथ ओबिसिटी को भी कंट्रोल करते हैं। जनरली डायबिटीज़ से पहले ओबिसिटी के सिम्टम्स हमारे body में होते हैं, तो ओबिसिटी को कम करता है, डायबिटीज़ को कम करता है, हार्ट को स्ट्रेंथन प्रोवाइड करता है, ब्लड को प्यूरीफाई करता है, लीवर को डिटॉक्स करता है, kidney detox, liver detox, neurodegenerative disorders को हील करने का, एंडोक्राइन सिस्टम को स्टिमुलेट करने का, हार्मोन्स को रेगुलेट करने का वास्ट इसका थेरापेटिक एप्लीकेशन है। यूरोलिथिस की समस्या हो, स्टोन की समस्या हो body में कहीं, तो उसको भी ये दूर करता है। सेफ्टी का ध्यान रखिए, दैनिक जीवन में आप इसको उपयोग कीजिए, जानकारी को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।